नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूं शिवराज सिंह। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान के बाद राजनीतिक दलों के बीच शह और मात का खेल शुरू हो गया है। नेताओं का दल बदल का सिलसिला जारी है। इस मामले में Bahujan Samaj Party भी पीछे नहीं है। बीएसपी चीफ मायावती ने आरएलडी और कांग्रेस को झटका दे दिया है। दोनों ही पार्टियों से एक एक नेता को बीएसपी में शामिल किया है। खास बात यह है कि बीएसपी ने कांग्रेस और आरएलडी छोड़कर आए दोनों नेताओं को टिकट देने का भी ऐलान कर दिया है। मायावती ने ट्वीट कर इसकी जानकारी दी है। बीएसपी चीफ ने मुजफ्फरनगर की चरथावल विधानसभा सीट और सहारनपुर की गंगोह विधानसभा सीट से अपने उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर दिया है। इन दोनों सीट पर कांग्रेस और आरएलडी से आए दोनों नेताओं को उम्मीदवार बनाया है। बता दें कि सूबे के पूर्व गृह मंत्री रहे सईदुज्जमा के बेटे सलमान सईद ने कांग्रेस छोड़ बीएसपी का दामन थाम लिया है। वहीं कांग्रेस छोड़ सपा में शामिल हुए इमरान मसूद के सगे भाई नोमान मसूद ने आरएलडी छोड़ बीएसपी ज्वाइन कर ली है। खास बात यह है कि मायावती ने नोमान मसूद को गंगोह विधानसभा सीट से पार्टी का उम्मीदवार बनाया है। इससे सपा को भी तगड़ा झटका दे दिया है। तो वहीं सलमान सईद को चरथावल सीट से प्रत्याशी घोषित किया है। मायावती ने गुरुवार को ट्वीट कर लिखा, मुजफ्फरनगर जिले के यूपी के पूर्व गृह मंत्री रहे श्री सईदुज्जमा के बेटे श्री सलमान सईद ने कल दिनांक 12 जनवरी को बीएसपी प्रमुख से देर रात मुलाकात की। वह कांग्रेस छोड़कर Bahujan Samaj Party में शामिल हो गए। श्री सईद को बीएसपी ने चरथावल विधानसभा की सीट से अपना उम्मीदवार बनाया है। अपने दूसरे ट्वीट में बीएसपी चीफ ने लिखा, इनके साथ ही सहारनपुर जिले के पूर्व केंद्रीय मंत्री श्री रशीद मसूद के भतीजे व श्री इमरान मसूद के सगे भाई श्री नोमान मसूद भी कल लोकदल छोड़कर Bahujan Samaj Party में शामिल हो गए। बीएसपी प्रमुख ने इनको गंगोह विधानसभा की सीट से अपनी पार्टी का उम्मीदवार भी बनाया है। बता दें कि बीएसपी ने जिन दोनों सीटों पर उम्मीदवारों के नाम का ऐलान किया है उन पर फिलहाल बीजेपी का कब्जा है। पिछले चुनाव में चरथावल विधानसभा सीट पर बीजेपी को जीत मिली थी। बीएसपी के नूर आलम तीसरे नंबर पर रहे थे। वहीं गंगोह सीट पर भी बीजेपी ने जीत दर्ज की थी। यहां कांग्रेस प्रत्याशी नोमान मसूद दूसरे नंबर पर रहे थे। बता दें कि 2022 के यूपी विधानसभा चुनाव की वोटिंग 7 चरणों में 10 फरवरी से लेकर 7 मार्च तक कराई जाएगी। वहीं नतीजे 10 मार्च को घोषित होंगे। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।